हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। आज मैं फ्रेंच फ्राई की रेसिपी लेकर आई हूँ। रेसिपी पसंद आएगी तो लाइक करिएगा और चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए इसको कैसे बनाते हैं देख लेते हैं। इसके लिए मैंने बड़ी बड़ी आलूओं को धुल करके, छील करके, धुल करके लिया है और इस तरह से लंबाई में कट कर लेना है। सभी को फ्रेंच फ्राई की शेप में कट कर लेना है और अच्छे से तीन चार पानी धुल लेना है। आलू को फिर मैंने पानी उबलने के लिए रखा है। इसमें मैंने सेंधा नमक डाल दिया है, जिससे आप व्रत में भी इसी तरह से आप बना करके फ्रेंच फ्राई खा सकते हैं। तो मैंने ये देखिए उबाल लिया है, इसमें झाग आने लगा है और चेक कर लिया है कि इसमें नाखून धंस रहा है, यानी ये पक गया है। बस फिर इसको निकाल लेना है और सभी को निकाल करके इसको किसी कॉटन कपड़े पे फैला करके हवा में ठंडा करना है। तो मैंने इसको सबको निकाल लिया और एक कॉटन कपड़ा बिछा दिया है और इस तरह से इसको नमी निकलने तक इसको सुखाना है। मत बस बहुत नहीं सुखाना है, बस खाली कपड़े से इसको पोंछ देना है। और फिर अगर आप तुरंत फ्राई करना है तो मतलब थोड़ी देर में ही करना है तो इसको आप जो है फ्रीज़र में रख दीजिए। मैंने दस मिनट फ्रीज़र में रख दिया और उसके बाद जब एकदम ठंडा हो गया तब मैंने निकाला। इससे क्या होगा, ये क्रिस्पी होंगे। फिर इसमें मैंने मैदा मिला दिया है। इस मैदे को अच्छे से कोट कर देना है। मैदे की जगह पे आप कॉर्नफ्लोर भी मिला सकते हैं। और फिर गरम तेल रहेगा तभी इसको फ्राई करिएगा, अच्छा गरम होना चाहिए और इस तरह से इसको फ्राई करके निकाल लेना है। अभी ये तैयार नहीं है, मैंने सभी को फ्राई कर लिया है लेकिन अभी ये तैयार नहीं है। इसको मैंने दस मिनट के लिए फिर से पंखे में रखा है। जब ये एकदम नॉर्मल हो गया, ठंडा हो गया, तब मैंने फिर से इसको फ्राई किया। तब ये ज़्यादा क्रिस्पी बनते हैं और तब ये फ्रेंच फ्राई का रूप लेते हैं। एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर रेसिपी पसंद आएगी तो लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और इस तरह से मैंने सारे फ्रेंच फ्राइज बना लिए हैं और इसमें मैंने चाट मसाला डाला है और काश्मीरी मिर्च। अगर आप व्रत में खाना चाहते हैं तो आप सिर्फ काली मिर्च डालिए और नमक तो उसमें ऑलरेडी पड़ा हुआ है, तो इसको मैंने सर्व किया।